दोस्तों बात करें तो यहाँ पे स्मार्टफोन इंडस्ट्री से ज़्यादा जो इंडस्ट्री आज के समय में ज़्यादा एक्साइटिंग लग रही है ना, वो है यहाँ पे पीसी इंडस्ट्री। क्योंकि पीसी इंडस्ट्री के अंदर आज के समय में ज़्यादा बड़े चेंजेस हो रहे हैं। अगर ऐसे ही चलता रहना तो पीसी इंडस्ट्री कुछ ही सालों के अंदर पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो जाएगी। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर ऐसे क्या चेंजेस है। देखो हाल ही में यहाँ पे कंप्यूटेक्स हो रहा था 2024 का, जहां पर Intel AMD ने अपने नए प्रोसेसर को दिखाया। लेकिन इस पर कहानी में एक ट्विस्ट था। वो ट्विस्ट ये था कि जहां पहले बात की जाती थी सिर्फ और सिर्फ परफॉर्मेंस की कि आपको अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी, एनर्जी एफिशिएंसी होगी, ये होगा वो होगा, इस बार बात की गई AI की। और यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ ऑन डिवाइस AI की। जैसे कि Intel ने अपने Lunar Lake निकाले मोबाइल प्लेटफॉर्म, जो कि लैपटॉप्स के लिए प्रोसेसर बनाया गया है। और ये देख के समझ में आता है कि Intel वाले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर सीरियस है और ये AI की जो कैपेबिलिटीज है वो आपके डिवाइसेस के अंदर ही लेकर आना चाहते हैं। जैसे Microsoft Copilot plus PC होता है, ये आपको अपकमिंग जो नए टाइप के प्रोसेसर्स आएंगे उनके साथ कंपेटेबल होगा, जिसके अंदर AI आप अपने laptop के अंदर ही डायरेक्टली यूज कर पाएंगे, उसके अंदर इंटरनेट कनेक्शन की जरूरत नहीं है। इसके बारे में भी अलग चीज़ें हैं, लेकिन copilot एक इंपॉर्टेंट फीचर है। इसी से रिलेटेड Intel वालों ने भी काम किया, उन्होंने अपने नए प्रोसेसर को शोकेस किया जो अब AI कैपेबल है, क्योंकि Intel का प्लान यहाँ पर ऐसा है कि एनवीडिया और AMD से यहाँ पे टक्कर लेनी है। बाय the way Nvidia आज के समय में AI के अंदर बहुत ज्यादा काम कर रहा है। उनके RTX graphic card आज के समय में खुद AI को सपोर्ट करते हैं, प्लस डेडिकेटेड चिप्स बना रहे, यहाँ तक कि ओपन AI जो चैट जीपीटी यूज करता है वो भी बैक एंड में एनवीडिया के हार्डवेयर थे। और एनवीडिया आज के समय में ग्राफिक कार्ड गेमिंग से ज्यादा पैसा AI से बना रहा है। इसी वजह से वो मोस्ट पॉपुलर कंपनी और इसी चीज़ का वो लोग फायदा उठा रहे हैं। लेकिन सिर्फ एनवीडिया के बारे में बात नहीं है, यहाँ पर मैं AMD के बारे में बात कर सकता हूँ। AMD ने भी एक बहुत बड़ा कमबैक किया था आज से कुछ साल पहले, जहाँ पर राइजन प्रोसेसर लेकर आए थे, जिसके बाद Intel ने भी अपने काफी अच्छे प्रोसेसर्स को भी निकालना शुरू कर दिया था, जैसे कि हमने 11 जनरेशन और 12 जनरेशन के साथ देखा था। लेकिन हाल ही में जब राइजन सीरीज के नए प्रोसेसर आए तो वहां पर भी देख के लगता है कि ये नई टाइप की ai chips हैं जो आपको यहाँ देखने को मिलेंगी आपको अपकमिंग फ्यूचर पीसी के साथ, जिसके अंदर आप windows के कोपायलट प्लस को यूज कर पाएंगे। यानी कहने का मतलब ये कि यहाँ पे पूरी जो पीसी इंडस्ट्री है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के पीछे जा रही है और AI एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर होने वाला है जितने भी फ्यूचर में AI वाले जो पीसीज आएंगे। इवन कंप्यूटर्स के अंदर जो सॉफ्टवेयर रन होते हैं वो भी AI कैपेबल हो रहे हैं। चाहे मैं अडोबी के सॉफ्टवेयर्स के बारे में बात करूं या फिर कुछ ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर भी देखो जो टोटली यहाँ पर फ्री है, और इन टाइप के अगर प्रोसेसर्स अगर आते तो वहां पे इसका यूज किया जा सकता है। तो यार डेफिनेटली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आज के समय में हर जगह घुसने वाली है। ओपन AI ने चैट जीपीटी के साथ 2022 में एक रेस शुरू करी थी और उसका जो इंपैक्ट है वो आज भी हम यहाँ देख रहे हैं। लेकिन इसके साथ ही बात करें तो यहाँ पे AI वाले काफी सारे पीसीज को शोकेस किया गया था, जैसे Asus ने अपने नए Copilot plus PC दिखाए जो यहाँ पे आपके Snapdragon X Plus और X Elite के साथ चल रहे थे। और सरप्राइजिंग बात यह है कि ये ARM वाला डिजाइन को यहाँ पे प्रमोट कर रहा है Qualcomm, जो कि एक और बड़ा चैलेंज होता है इस इंडस्ट्री के अंदर। इसके साथ ही यहाँ पर देखा जाए तो AI तो यहाँ पे काम करेगी करेगी, इसके साथ ये भी पता चलता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा डीपली इंटीग्रेटेड होगा और ये जो नए टाइप के स्नैपड्रैगन पावर्ड लैपटॉप्स आएंगे ना, इनकी परफॉर्मेंस भी अच्छी होगी, प्लस ये लोग बैटरी भी कम खाएंगे, प्लस AI भी यहाँ मिलेगी। और हाँ, सबसे बड़ी बात है कि ये प्रोसेसर Intel के कंपैरिजन में सस्ते पड़ रहे हैं, लगभग आधी कीमत पड़ रही है। तो इस हिसाब से जो बजट वाला मार्केट हो सकता है तो उनको एक रिवोल्यूशनाइज यहाँ पे कर सकता है। इसके साथ Microsoft अपने windows के साथ बहुत अच्छे तरीके से तैयार है, जिसके अंदर windows के अंदर वो अपनी कैपेबिलिटीज को इस तरीके से बिल्ड कर रहे हैं, जिसका मतलब ये कि वो ARM processor पे जो ARM powered apps है वो तो चले, लेकिन जो पुराने x86 architecture था जिस पे आपके पुराने गेम्स, पुराने सॉफ्टवेयर थे, उनके लिए प्रिज्म नाम का बीच में ट्रांसलेशन टूल बना है जिससे ARM के ऊपर चलाया जा सके। और इनिशियल रिपोर्ट से ये भी पता चलता है कि ये जो टूल रहेगा इससे जो परफॉर्मेंस निकल कर आ रही है वो भी काफी कमाल की है। यानी कि एप्पल सिलिकॉन से एक रास्ता शुरू हुआ था और उसी रास्ते पे पूरी PC इंडस्ट्री मूव कर रही है। और मैं आपको अभी भी बता रहा हूँ कि PC इंडस्ट्री में बड़ा रेवोल्यूशन ऑलरेडी हम विटनेस कर रहे हैं और पलक झपकती पूरी की पूरी PC इंडस्ट्री यहाँ पे चेंज हो जाएगी। हो सकता है जब windows 12 आए तो one of the most landmark चीज हो। खैर, ये इंपॉर्टेंट बात थी, मोबाइल फोन इंडस्ट्री से ज्यादा एक्साइटिंग बातें यहाँ चल रही हैं। और क्या मैंने आपको बताया कि जितने भी प्रोसेसर्स वगैरह का अनाउंस किया गया, इन सबका क्लेम ऐसा कि एप्पल सिलिकॉन से ज्यादा बेटर और ज्यादा हाई एफिशिएंसी के साथ काम करेंगे। अब देखने वाली बात है किस हद तक ट्रू रहती है, लेकिन PC इंडस्ट्री काफी अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर रही है। इसके साथ ही यहाँ पर बात करना चाहूंगा आप लोगों के Telecom Tariff Hike के बारे में। यहाँ पर आपको बता सकता हूँ एयरटेल, वोडाफोन आइडिया, जियो, इनके हाल ही में प्लान है कि इस महीने के एंड या फिर शायद अगले महीने तक बहुत ही जल्दी आपको टेलीकॉम में टैरिफ हाइक देखने को मिल सकती है। यानी कि जितने भी मोबाइल फोन के रिचार्ज जैसे सबके सब महंगे हो सकते हैं। और जो फ्री 5G offer चल रहा था ना, वो बस कुछ ही महीनों का मेहमान है, जहां पे बस ये भी बहुत ही जल्दी आपको डिसकंटिन्यू होता हुआ देखने को मिलेगा। हालांकि कितना इंक्रीमेंट होगा ये बता पाना थोड़ा सा भी मुश्किल है, बस आप इंतजार कीजिए, हम देखते हैं कि कितनी जल्दी हाइक होता है। लेकिन बस कुछ ही दिनों की बात है, थोड़ी बहुत क्लैरिटी यहाँ पर हमें देखने को मिलेगी। इसके साथ आपको यहाँ बता सकता हूँ कि एप्पल रिलेटेड न्यूज ये है कि हम अक्सर आईफोन के बारे में बात करते हैं और इस साल आईफोन 16 के अंदर एप्पल कोई ऐसा बड़ा चेंज नहीं लाने वाली जिसके लिए लोग एप्पल का आईफोन यहाँ पर ले। हालांकि जो रेगुलर आईफोन 16 होगा उसके अंदर पीछे डिजाइन में चेंज होगा, लेकिन कोई भी इनोवेशन वाला फैक्टर नहीं आने वाला है। आईफोन 16 के बाद के जो फ्यूचर आईफोन्स होंगे वहां पे कुछ इनोवेशन लाने की कोशिश कर सकता है, जैसे फोल्डेबल आईफोन। लेकिन फोल्डेबल आईफोन के बारे में बोला गया कि शायद ये 2027 तक ना है, क्योंकि एप्पल वाले अभी भी यहाँ पे काम कर रहे हैं और देख रहे हैं कि जो हिंज रहता है उसकी ड्यूरेबिलिटी, रिलायबिलिटी कैसी रहती है, क्रीज कैसे लोग कम करते हैं, और वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा एप्पल के लिए कि फोल्डेबल आईफोन की टेक्नोलॉजी कैसे बनाते हैं। इसके साथ ही बात करें तो रियलमी वाले बहुत लंबा खेल खेल रहे हैं और हर महीने बहुत सारे फोन्स लॉन्च करते रहते हैं। GT सीरीज को वापस ले आए, GT60 को निकाला उन्होंने, GT6 को निकालने वाले हैं, और जो नेक्स्ट फ्लैगशिप फोन होगा जो एट जेन फोर के साथ आएगा उसे भी वो ऑलरेडी लीक करके बैठे हुए GT7 Pro। अब रियलमी की कहानी सिंपल सी चल रही है कि कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा फ़ोन्स लॉन्च कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बना लो, ज़्यादा से ज़्यादा फ़ोन्स बेचो, हर पाँच सौ रुपये के डिफरेंस फैक्टर के अंदर उन्हें फ़ोन्स निकाल ले। लेकिन ये स्ट्रेटजी कब तक चलेगी ये एक देखने वाली बात है। Realme 12, इसी साल आया था जनवरी के महीने में। अब कुछ महीनों के अंदर अंदर Realme 13 आएगा, फिर Realme GT 7 आ जाएगा। और देखने वाली बात है कि Realme की स्ट्रेटजी कहाँ तक सर्वाइव करती है। उसकी कंपैरिजन में Xiaomi और Redmi की बात करें तो उन्होंने स्मार्टफोन के लॉन्चेस बहुत तेज़ी से रिड्यूस करे। लगभग अभी तक सात फ़ोन को लॉन्च किया है और जो अभी नेक्स्ट फ़ोन होगा Xiaomi का CV series, उसके ऊपर वो फोकस कर रहे हैं। तो हर एक कंपनी अपनी स्ट्रेटेजी पे चल रही है, लेकिन Realme अपनी जो पुरानी स्ट्रेटेजी थी 2021 और 22 वाली, उसके ऊपर वापस आ गए, जहाँ पे हर हफ्ते हर दूसरे हफ्ते कुछ ना कुछ यहाँ पे निकालना है। देखते हैं ये चीज़ Realme के साथ यहाँ पर क्या काम करती है। इसके साथ ही आपको यहाँ पे बता सकता हूँ कि यहाँ पे जो नथिंग कंपनी है वो भी अपना नया प्रोडक्ट यहाँ पे ऑलरेडी टीज करके बैठी हुई है, जो कि Nothing Phone 3 भी हो सकता है, या फिर जैसे रूमर्स कह रहे थे कि वो CMF ब्रांडिंग का फ़ोन हो सकता है। लेकिन अब देखने वाली बात है कि जो CMF ब्रांडिंग का फ़ोन होगा ये कितना सस्ता होगा, क्योंकि नथिंग वाले अब अलग खेल खेल रहे हैं। जहाँ पे मतलब लग रहा था ना कि एकदम से महंगा और एकदम से प्रीमियम में खेल खेलेंगे, हम अपना सिर्फ महंगा प्रीमियम फ़ोन बनाएंगे, जो हमने देखा था Nothing Phone 2 के साथ। फ़ोन काफ़ी ज़्यादा महंगा था, उसका इंपैक्ट उसकी सेल्स पर पड़ा, Nothing Phone 2 इतना नहीं चला। तो उसके बाद नथिंग वालों को लगता है थोड़ी बहुत अकल आई, उसके बाद उन्होंने फ़ोन टू ए निकाला। फ़ोन टू ए की प्राइसिंग अच्छी थी, पच्चीस हज़ार रुपये के नीचे का फ़ोन था, इसलिए मार्केट में काफ़ी अच्छा बिका, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला उस फ़ोन को। और फ़ोन टू ए के लोग यूजर जो है वो काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाइड भी है, इसीलिए इतने सारे स्पेशल एडिशन नए नए कलर्स निकालते रहते हैं। लेकिन एक और खास बात यहाँ पर है कि Nothing Phone 2A के साथ साथ ये लोग CMF ब्रांडिंग के अंदर भी काम कर रहे हैं और बीस हजार से नीचे वाले सेगमेंट को पकड़ने की कोशिश करेंगे। तो अभी जो नया फोन निकाला है, अब देखने वाली बात है क्या ये अपकमिंग Nothing Phone 3 होता है या फिर CMF ब्रांडिंग का होता है। मेरे को लग रहा है कि शायद दोनों ही फोन्स को लोग पैरेलली साथ में लॉन्च करने का कुछ प्लान बना और या फिर आसपास ही लॉन्च करेंगे और देखेंगे कि यहाँ पे नथिंग वाले क्या क्या क्रैक करते हैं। हालांकि नई कंपनी बहुत ही ज़्यादा यंग मैं बोलूंगा आज के समय में, जहाँ बाकी सारी कंपनी 10 साल या डेकेड से भी ज़्यादा पुरानी हो चुकी हैं, उसके हिसाब से नथिंग तो अभी भी यंग है। अब देखने वाली बात है सारी चीज़ें कब तक चलती है, आगे चल के क्या क्या होता है, और बाकी सारी चीज़ें भी हम यहाँ पे टाइम टू टाइम यहाँ पर देखते ही रहेंगे। बाय द वे ये सारी बातें थी नथिंग कंपनी और बाकी सब लोगों के बारे में, पीसी इंडस्ट्री के बारे में बेसिकली हमने यहाँ पे ज़्यादा बात करी है। बाय द वे आज के इस पॉडकास्ट में बस इतना ही, और यहाँ पर मैं आपसे अपने अगले पॉडकास्ट के अंदर मिलता हूँ। Good bye.